नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी विशेष पेशकश पांच की आंच। मैं हूं आपके साथ राहुल गोयल।
स्वागत है आप सभी का, मैं हूं अपर्णा मौजम। सबसे पहले बात करेंगे पांच की आंच में lal krishna advani को Bharat ratna दिए जाने की।
इसके साथ ही हम आपको बताएंगे कि पीएम मोदी से लेकर गृह मंत्री अमित शाह तक ने आडवाणी को Bharat ratna दिए जाने के ऐलान पर क्या कहा है।
बताएंगे साथ ही मध्य प्रदेश के वो कौन से शहर हैं जिन्हें भिखारी मुक्त बनाने का अभियान शुरू किया गया है।
और यह भी जानेंगे कि आखिर वो कौन सा थाना है जो तबेला बन गया है।
बात बॉर्डर पार की बकरी चोरों की भी होगी,
और पूनम पांडे की मौत से जुड़ी खबर झूठी निकली है, उन्होंने खुद कहा कि वो जिंदा हैं।
लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं lal krishna advani की। bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व उप प्रधानमंत्री lal krishna advani अब Bharat ratna होंगे।
केंद्र सरकार ने आडवाणी को Bharat ratna देने का ऐलान किया है। पीएम मोदी से लेकर गृह मंत्री अमित शाह तक सभी ने खुशी जताई है।
एमपी और chhattisgarh में भी खुशी है, रिपोर्ट देखिए।
सरकार ने भारतीय राजनीति के शिखर पुरुष, देश के पूर्व उपराष्ट्रपति, bjp के वरिष्ठ नेता lal krishna advani अब Bharat ratna होंगे। केंद्र सरकार ने आडवाणी को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Bharat ratna देने का ऐलान किया है। पीएम मोदी ने खुद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसकी घोषणा की और खुशी जताई। पीएम मोदी ने लिखा, हमारे समय के सबसे सम्मानित राजनेताओं में शामिल आडवाणी जी का भारत के विकास में अविस्मरणीय योगदान है। उनका सफर जमीनी स्तर पर काम करने से शुरू होकर उप प्रधानमंत्री के रूप में देश की सेवा करने तक रहा है।
आज भारतीय जनता पार्टी के हर एक कार्यकर्ता के लिए भी गर्व और गौरव का दिन है। आप सबको ये खुशखबरी मिल चुकी है कि आज देश ने हम सबके आदरणीय नेता lal krishna advani जी को Bharat ratna देने की घोषणा की है।
lal krishna advani को Bharat ratna दिए जाने पर गृह मंत्री अमित शाह ने भी खुशी जताई है। उन्होंने लिखा है, आडवाणी जी आजीवन निस्वार्थ भाव से देश और देशवासियों की सेवा में समर्पित रहे। देश की सुरक्षा, एकता और अखंडता के लिए अभूतपूर्व कार्य की। उन्होंने आडवाणी जी को Bharat ratna दिए जाना करोड़ों देशवासियों का सम्मान बताया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी खुशी जताई है और कहा है, आडवाणी जी ने राष्ट्र निर्माण में जो महत्वपूर्ण योगदान किया है वो अविस्मरणीय है। इस मौके पर lal krishna advani की बेटी प्रतिभा आडवाणी ने भी खुशी जताई।
बहुत खुशी है मुझे भी, पूरे परिवार को, कि दादा को इतना बड़ा सम्मान, देश का सर्वोच्च सम्मान मिला है। निश्चित ही आज मुझे एक व्यक्ति जिसकी याद सबसे ज्यादा आ रही है वो मेरी माँ है, और माँ का दादा के जीवन में बहुत बड़ा योगदान रहा है, निजी जीवन में भी और राजनीतिक जीवन में भी। दादा बहुत खुश हैं। मैंने जब दादा को बताया, मुझे पता लगा और मैंने दादा को बताया तो वो बहुत ही खुश थे और उन्होंने यही चीज बोली कि जीवन में उन्होंने अपना पूरा जीवन देश की सेवा में लगाया, इसके लिए वो बहुत खुशगुजार हैं और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद करते हैं और देश की जनता का, जिनसे वो असीम प्रेम करते हैं, उनका भी बहुत धन्यवाद करते हैं कि जीवन के इस पड़ाव पर उनको इतना बड़ा देश का सबसे सर्वोच्च सम्मान मिला।
मध्य प्रदेश और chhattisgarh में भी Lal Krishna Advani को Bharat ratna दिए जाने की घोषणा से खुशी की लहर है। सीएम मोहन यादव, पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश bjp अध्यक्ष वी डी शर्मा ने फैसले पर खुशी जताई है। chhattisgarh के डिप्टी सीएम अरुण साव ने Bharat ratna दिए जाने का स्वागत किया है।
हमारे यशस्वी नेता माननीय Lal Krishna Advani जी को Bharat ratna देने पर मैं अपनी ओर से बधाई देना चाहूंगा। यशस्वी प्रधानमंत्री का आभार मानता हूं कि हमारे सबके लिए अत्यंत गौरव और आनंद का विषय है।
जिनके जीवन का एक एक क्षण भारत माता के चरणों की सेवा करते हुए गुजरा है, बीता है, उनको Bharat ratna दिया गया है। ये फैसला बहुत स्वागत योग्य है।
जिन्होंने इस देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, अपने जीवन के एक एक पल और एक एक क्षण को लगाकर, ऐसे हमारे लोकप्रिय नेता माननीय Lal Krishna Advani जी को Bharat ratna मिला है। इसके लिए मैं उन्हें बहुत हृदय से उनको बधाई, शुभकामनाएं और माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार।
आदरणीय Lal Krishna Advani जी को Bharat ratna देने का निर्णय स्वागत योग्य कदम है। देश की राजनीति में, देश के विकास में बहुत बड़ा योगदान Lal Krishna Advani जी का रहा है।
छियानवे साल के आडवाणी उन नेताओं में शामिल हैं जिनके योगदान को देश कभी नहीं भूल सकता है। वो आडवाणी ही थे जिन्होंने राम मंदिर आंदोलन का नेतृत्व किया था और रथ यात्रा निकाली थी। और आज जब उन्हें Bharat ratna दिए जाने का ऐलान किया गया है तो हर ओर खुशी है। Bureau report, news eighteen.
तो Lal Krishna Advani को Bharat ratna दिए जाने पर bjp में खुशी की लहर और देश में भी। लेकिन आप किसी भी पर्यटक स्थल या धार्मिक स्थल पर जाएं, वहां एक बात सबको खटकती है और वो है भिखारियों का जमावड़ा,
लेकिन अब केंद्र सरकार ने एक बड़ी पहल की है। इसके लिए देश के तीस शहर चुने गए हैं
जिन्हें भिखारियों से मुक्त किया जाएगा। इन शहरों में एमपी के भी कई शहर शामिल हैं।
आखिर प्लान क्या है, आइए जान लेते हैं।
ओंकारेश्वर, खजुराहो, उज्जैन, इंदौर, ये देश के उनतीस शहरों में शामिल हैं जहां से भिक्षावृत्ति खत्म करने का मोदी सरकार ने अभियान शुरू किया है। भिक्षावृत्ति मुक्त भारत अभियान के तहत इन जगहों से भिखारियों को हटाया जाएगा। बात खजुराहो की करें तो इस विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल को भिक्षावृत्ति मुक्त बनाने के लिए काम शुरू कर दिया गया है।
यहाँ पर उनका यही दिनचर्या चलती है, जो लोग भिक्षादान दे जाते हैं सर, उससे अपना जीवन यापन करते हैं। और हमारा शासन से अनुरोध है कि यदि उनका कोई ऐसी व्यवस्था बन सके तो इस तरह का परेशानी उनको ना आए और वो अपना सुखी जीवन व्यतीत करें।
खजुराहो के भगवान मतंगेश्वर महादेव मंदिर और आसपास के क्षेत्रों में भिक्षावृत्ति से जुड़े लोग मिल जाते हैं। इनकी वजह से यहाँ देश विदेश से आने वाले श्रद्धालु और पर्यटकों के सामने छवि खराब होती है। लेकिन अब इन भिखारियों को शासन की योजना का लाभ मिलेगा।
योजना लाई गई है वह वास्तव में बहुत ही शानदार है, क्योंकि खजुराहो जैसे महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है, न सिर्फ धार्मिक दृष्टिकोण से बल्कि पर्यटन के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण है। और यहाँ जो भिक्षावृत्ति के लिए लोग बैठते थे उससे न सिर्फ हमारे देश में बल्कि विदेशों में भी एक गलत संदेश जाता था। ऐसी स्थिति में यहाँ से भिक्षावृत्ति के जो लोग थे उनको शासन की योजना का लाभ मिलेगा।
ये अच्छी चीज़ है, ऐसे आप ये लोग ना बैठे इधर, और इन लोगों को खाने पीने को मिलता रहा है तो ये लोग काय को बैठेंगे।
भिक्षावृत्ति खत्म करने के लिए सरकार एक राष्ट्रीय पोर्टल और मोबाइल ऐप लॉन्च करेगी, जिसमें भिक्षावृत्ति करने वाले लोगों के डेटा को अपडेट किया जाएगा। डेटा के जरिए भिखारियों के पुनर्वास की योजना लागू करने में मदद मिलेगी।
मतंगेश्वर मंदिर जो परिसर है, तो उस परिसर में जो भी भिक्षावृत्ति में लिप्त व्यक्ति हैं तो उनका डाटा कलेक्शन कर लिया गया है सी एम ओ साहब खजुराहो के द्वारा। इसकी आगामी कार्रवाई अभी प्रक्रिया में चल रही है। जल्द से जल्द इसका अलग से एक आश्रम बनेगा, जिससे भिक्षावृत्ति में लिप्त व्यक्तियों को विकास की मुख्य धारा से जोड़ा जाएगा।
तरीके से आगे बढ़ना है, उन्हें जो डेली रूटीन के जो काम होते हैं, जो दैनिक दिनचर्या है, उसमें सम्मिलित करना।
खंडवा की तीर्थनगरी ओंकारेश्वर भी भिक्षावृत्ति मुक्त भारत अभियान में शामिल है। देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में चौथे स्थान पर आने वाले ओंकारेश्वर में बड़ी संख्या में बच्चे, महिलाएं और पुरुष भिक्षावृत्ति से जुड़े हैं। इनका पता लगाने के लिए सर्वे शुरू कर दिया गया है। प्रशासन भिक्षावृत्ति करने वालों को मुख्यधारा से जोड़ने का प्रयास कर रही है।
तो अभी हम जगह देख रहे हैं जहाँ पर हम उन्हें रख सकते हैं या जो भी आ, उनका आ, काम है वो आगे चल सकता है। तो इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो ऐसे लोग हैं भिक्षावृत्ति करने वाले, जो मानसिक विक्षिप्त हैं, उन्हें समाज की मुख्य धारा से जोड़ना और भिक्षावृत्ति को धीरे धीरे जड़ से करना।
सरकार की इस पहल से लोग खुश हैं। ओंकारेश्वर के पुजारियों का कहना है कि ये प्रोजेक्ट बहुत पहले ही आ जाना चाहिए था। इस योजना में भिक्षावृत्ति करने वालों को मुख्यधारा में आने का मौका मिलेगा। जिन बच्चों को इस काम में धकेल दिया जाता है उनका भविष्य बेहतर होगा।
हाँ, तो हमारा तो यही शासन से अनुरोध है कि यदि उनके ऊपर ऐसा सहयोग दे सकें तो बड़ी अच्छी बात है और उनका सुखी जीवन व्यतीत होगा।
केंद्र सरकार ने तीस शहरों को दो हज़ार छब्बीस तक भिक्षा मुक्त करने का लक्ष्य रखा। जिला और नगर निकायों के साथ मिलकर सरकार काम करने वाली है। जिन जगहों पर भिखारी ज्यादा हैं, पहले उन स्थानों की पहचान की जाएगी और उसके बाद भिखारियों को मुख्यधारा से लाने का अभियान चलाया जाएगा। छतरपुर से नरेंद्र सिंह परमार और खंडवा से अमित जायसवाल की रिपोर्ट।